बड़े परेशानी में चल रहे हैं इस वक्त स्टूडेंट। क्यों? क्योंकि हर स्टूडेंट इस टाइम किसी ना किसी एग्जाम के प्रेशर में है। काश ये एग्जाम ना होता, कैसे होगा? अगर मेरा दिमाग इतना भी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है तो मेरा सिलेक्शन कैसे होगा? आपके मार्क्स अच्छे आते थे, आप अच्छा पढ़ते थे, इसलिए आप आज यहाँ तैयारी कर रहे हैं, इस रेस में हो। और बच्चों, ये जो एग्जाम अभी आने वाले हैं, ये आपकी सक्सेस नहीं है, ये तो सक्सेस का स्टेप है। ऐसे लाखों करोड़ों स्टूडेंट्स हैं जो जो चाहते थे वो नहीं बन पाए, लेकिन अगर कुछ और बन गए उस डिपार्टमेंट में, उस स्ट्रीम में, उस ब्रांच में भी वो बहुत ऊंचाइयों पे गए हैं, बहुत सक्सेस हासिल की है। उनका ना IIT हुआ, ना कोई अच्छी रैंक आई, कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन आज वो एक पायलट है। थोड़ी सी देर जाके अपनी मदर से बात कर लीजिए, मम्मी को बोलिए कि मम्मी आप मुझे कितना प्यार करती हो, मुझे आज एहसास हो रहा है। आपके मन को इतनी शांति मिलेगी कि ये जो पढ़ाई लिखाई ना, सारा प्रेशर भूल जाओगे आप बेटा। आप बहुत राइज कर सकते हो, इस बात पे यकीन करना। सक्सेस एक दिन आपके कदमों में होगी, आपको बस मेहनत करते रहना है। Hello my dear students, I am Neeraj Kumar Chaudhary, your physics teacher. बच्चों, आज का ये वीडियो मैं उन स्टूडेंट्स के लिए बना रहा हूँ जो इस वक्त काफ़ी परेशान हैं, जो पढ़ना चाहते हैं बट पढ़ नहीं पा रहे हैं, ठीक है ना, जिनका मन शांत नहीं है, जिनका टारगेट उनको दिख रहा है कि मुझे ये एग्ज़ाम क्लियर करना है, मुझे इतने मार्क्स लाने हैं कम से कम, मुझे ये कॉलेज के लिए मुझे इतना स्कोर करना है, बट उनको लग रहा है कि उनसे नहीं हो पा रहा है। वो बहुत परेशानी में चले गए हैं इस वक्त। रोज़ कोशिश करते हैं, प्लान करते हैं कि आज इतना सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे, पर उतना नहीं हो पाता। फिर उनको बहुत दुख होता है। मॉक टेस्ट देते हैं, सोचते हैं कि इस बार का मॉक टेस्ट हमने अच्छी पढ़ाई करके दिया, अच्छे से सिलेबस कवर करके दिया है, बट उसमें मार्क्स नहीं आते, ठीक है ना। सोचते हैं आज रात को हम दो या ढाई तीन बजे तक पढ़ के इतना सिलेबस पूरा कर लेंगे या ये ये टारगेट अपना पूरा कर लेंगे, लेकिन उससे पहले उन्हें बहुत तेज नींद आ जाती है और वो बिना पूरा किए सो जाते हैं और सोने से पहले बहुत ज़्यादा गिल्ट फील करते हैं। या फिर इसका उल्टा कि कुछ बच्चे चाहते हैं कि मैं सो जाऊं, ग्यारह बजे सो जाऊं, बारह बजे सो जाऊं और सुबह जल्दी उठ के पढ़ाई करूं, या सुबह मेरा एग्जाम है उसको दूं, लेकिन उनको नींद नहीं आ रही होती है चिंता की वजह से। ना तो कुछ सिलेबस कवर हो रखा होता है, ना उनको नींद आ रही होती है, ठीक है ना। बड़े परेशानी में चल रहे हैं इस वक्त स्टूडेंट। क्यों? क्योंकि हर स्टूडेंट इस टाइम किसी ना किसी एग्जाम के प्रेशर में है। जिनकी अच्छी तैयारी चल रही है वो ज़्यादा रैंक लाने के लिए परेशान है, जिनकी थोड़ी एवरेज तैयारी चल रही है वो सिलेक्शन के लिए ही परेशान है, ठीक है ना। तो बच्चों, किस तरीके से आप अपने मन को शांत कर सकते हो इस माहौल में, इस तरीके से? क्यों? क्योंकि गलती आपकी नहीं है।
संघर्ष करने का टाइम, जो स्ट्रगल करने का टाइम है, वो हमेशा ऐसी ही फीलिंग लेके आता है और इसमें किसी की भी गलती नहीं होती। क्यों हम स्ट्रगल क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें ऊपर उठना है, एक अपलिफ्टमेंट के लिए, एक विकास के लिए, ठीक है ना, कुछ अचीव करने के लिए हम कर रहे हैं। तो बच्चों दुखों का सामना तो करना ही पड़ेगा, लेकिन जब हम उस स्थिति को जीते हैं, उसमें लाइव रहते हैं, तब हम इतना नहीं सोच पाते कि हम ऐसा क्यों कर रहे हैं। हम बहुत परेशान हो जाते हैं उस चीज़ को लेके, ठीक है बच्चों। तो बहुत सारी अनवांटेड चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे साथ हो रही होती हैं, उनसे हमारा मन कभी-कभी इतना टूट जाता है, ऐसा मन करता है कि यार छोड़ दे पढ़ाई वढ़ाई, काश ये एग्जाम ना होता, काश मैं सब कुछ छोड़ के सो पाता, या काश मैं, मेरा मन इतना शांत होता कि मुझे नींद आ पाती। ठीक बच्चों, इन्हीं सब चीज़ों से किस तरीके से हम बचें, कैसे, क्या तरीका है जिससे मन एकदम शांत हो जाए और हमें नींद आ जाए, या फिर हम वापस पढ़ाई पे लग जाएं, ठीक है बच्चों, या फिर कुछ भी करके हमारे माइंड को थोड़ा रिलैक्स फील हो, ठीक, ताकि हम नेक्स्ट प्लानिंग कर पाएं और उस चीज़ को पूरा कर पाएं। तो बच्चों वही तरीका मैं बताने वाला हूं, तरीका नंबर वन बता रहा हूं मैं आपको, बहुत ध्यान से सुनिएगा। ओके बच्चों, तो क्या है ये तरीका नंबर वन? बच्चों कभी-कभी हमें लगता है कि हम इतना पढ़ रहे हैं पर कुछ याद ही नहीं हो रहा है। सारा चैप्टर मैंने अच्छे से पढ़ा, नोट्स अच्छे से पढ़े, क्वेश्चन अच्छे से किए, पर अब मैं जो अनसोल्ड क्वेश्चन कर रहा हूँ वो मुझसे हो ही नहीं रहे हैं। मैं कितना डम्ब हो गया हूँ, मेरा दिमाग लगता है काम नहीं कर रहा है। ऐसा इस टाइप की थॉट्स आते हैं और हम बहुत परेशान हो जाते हैं। कैसे होगा अगर मेरा दिमाग इतना भी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है तो मेरा सिलेक्शन कैसे होगा? इस टाइप की जो एंजाइटी होती है बच्चों, उसके लिए एक बार सोचिए आप ध्यान से। जब आप किसी क्लास, कोई भी अपनी पुरानी क्लास याद कर लीजिए, अपना स्कूल का टाइम याद कर लीजिए बच्चों, कोई ना कोई स्टूडेंट ऐसे हुआ करते होंगे आपकी क्लास में जो बिल्कुल पीछे बैठते होंगे, जिनके मार्क्स बहुत कम आते होंगे और बहुत एफर्ट के बाद भी वो कुछ याद ही नहीं कर पाते, उनके नंबर ही नहीं आते। ऐसे स्टूडेंट्स भी होते हैं बच्चों। वो भी तो इंसान है, वो भी पूरी एक एंटिटी है ऊपर वाले की बनाई हुई, और उसके मार्क्स ही नहीं आते थे उस वक्त। टीचर उसको डांट डांट के परेशान हो जाते थे कि इसको कुछ समझ आ जाए, इसको कुछ समझ आ जाए, बट उसको कोई कॉन्सेप्ट ही समझ नहीं आते थे, क्वेश्चन करना ही नहीं आता था। तो बच्चों वो भी तो इंसान है, कम से कम आप लोग उनसे तो अच्छे हो, आपके नंबर तो आते थे, आपको सब समझ तो आता था। तो बच्चों ये टाइम भले ही परेशानी का है, पर अपने उन दोस्तों को याद करिए उस वक्त जो बहुत अच्छे मार्क्स नहीं ला पाते थे, तो आज वो आपकी तरीके से तैयारी भी नहीं कर रहे हैं। आपके मार्क्स अच्छे आते थे, आप अच्छा पढ़ते थे, इसलिए आप आज यहाँ तैयारी कर रहे हैं, इस रेस में हो। कुछ लोग तो ऐसे हैं जो इस रेस में ही नहीं है, इस कंपटीशन में ही नहीं है, उन्होंने पहले ही गिव अप मार दिया है। कम से कम उन लोगों से तो अच्छे हो बेटा। क्यों? क्योंकि आपके मन को शांति केवल तभी मिलती है जब नीचे की साइड देखते हो आप, ऊपर की साइड देखोगे तो परेशान ही हो जाओगे। ठीक है बच्चों, तो सोच के देखो, उस अपने दोस्त को याद करो, उसका नाम याद करो कि वो कौन था, वो कैसे लोग थे।
वो भी जिएंगे, वो भी खुश रहेंगे। इस दुनिया में उनके लिए भी जगह है और वो भी बहुत अच्छा कर जाते हैं कभी-कभी अपनी लाइफ में। तो बच्चों कम से कम आप उनसे तो अच्छे हो, आप पढ़ तो रहे हो, आप टेस्ट तो दे रहे हो, आप क्लास में तो बैठते हो, आपको कम से कम क्लास में तो समझ आता है। तो थोड़ा सा उनके बारे में भी सोचिए, आपके मन को जरूर शांति मिलेगी। आप थोड़ा अच्छा फील करोगे कि चलो कुछ और नहीं, मैं बहुत लोगों से बहुत बेटर हूँ। ठीक है बच्चों, अब आते हैं सेकंड तरीके पे। ओके बच्चों, तो सेकंड तरीका क्या है? बच्चों सेकंड तरीका वो है जो किसी, किसी भी हालत में फेल नहीं हो सकता। बिल्कुल जितने इंपॉर्टेंट भगवान होते हैं ना, उतने ही इंपॉर्टेंट आपके पेरेंट्स होते हैं, आपके मम्मी और पापा। ठीक है बेटा, दुनिया में कोई भी चीज ऐसा कर सकती है, कोई भी किसी को प्यार करना बंद कर सकता है, लेकिन आपके मम्मी पापा आपको प्यार करना बंद नहीं कर सकते। चाहे आपका सिलेक्शन हो या ना हो, वो तब भी आपके साथ रहेंगे, आपको तब भी उतना ही सपोर्ट करेंगे, तब भी उतना ही चाहेंगे आपको। आप अपने पापा के बारे में सोचिए, अगर आप बहुत परेशान हो तो आप अपने पापा के बारे में सोचिए कि आपके पापा आपसे कितना प्यार करते हैं, आपके लिए किस तरीके से वो कमा रहे हैं और कैसे आपकी फीस भरते हैं, कितना बुरी बुरी सिचुएशंस में भी उन्होंने कैसे आपको सपोर्ट किया, किस तरह से कुछ भी आपको टास्क करना हो वो हमेशा आपके साथ साथ रहते हैं, कितनी उम्मीदें हैं उनको आपसे। और बच्चों मेरी बात को आप बहुत अच्छे से सुनना, आपको लगता है कि उनको आपसे बहुत उम्मीदें हैं, किसी किसी को लगता है कि उनको आपसे बहुत उम्मीदें हैं, ऐसा नहीं है बेटा। बस वो ये चाहते हैं कि आप अपने जीवन में कामयाब हो जाओ, अपने पैरों पे खड़े हो जाओ। वो आपका ही अच्छा चाहते हैं और वो हमेशा आपका अच्छा चाहते रहेंगे, चाहे आप सक्सेसफुल हो या ना हो। एक आध एग्जाम में फेल हो जाओ या ना सिलेक्शन, तब भी वो आपकी सपोर्ट में उतने ही रहेंगे। उनके बारे में याद करिए, उनको सोचिए। सबसे बड़ा जो स्थान है वो मदर का है बेटा। माँ जो होती है ना आपकी, बेटा उनको तो कोई मतलब ही नहीं है किसी चीज से। अगर आप परेशान हो ना, आपको जरा सा हेडेक हो रहा हो, आपके पेट में दर्द हो रहा हो, आपको कुछ भी परेशानी हो रही हो, तो मदर की ना हालत खराब हो जाती है। वो आपको इतना प्यार करती है, उनको कोई मतलब नहीं है कि आप अच्छा पढ़ रहे हो या बुरा पढ़ रहे हो, बस आप परेशान नहीं होने चाहिए, आप दुखी नहीं होने चाहिए किसी मोमेंट पे, वरना आपकी मदर को, आपकी माँ को बहुत बुरा लगता है, बहुत ज़्यादा। उनके बारे में सोचिए, उनका अनकंडीशनल प्यार देखिए आप आपके लिए, वो कितना प्यार करती हैं आपसे। ठीक, तो बेटा उन्हीं को याद करके कम परेशान होइए, पढ़ने पे लग जाइए वापस। कुछ भी ना हो लेकिन माँ बाप तो आपके साथ हमेशा रहेंगे। माँ बाप हमेशा, मान लो किसी के दो बेटे हैं, तीन बेटे हैं, उनमें से जो सबसे कम सक्सेसफुल होता है, माँ बाप हमेशा उस बच्चे के साथ रहते हैं, हमेशा उसी के भले की सोचते हैं। क्यों? क्योंकि वो किसी भी बच्चे को कमजोर देख ही नहीं सकते। तो बच्चों उनके बारे में सोचिए, कुछ हो ना हो आपके माँ बाप तो आपके साथ हैं, वो तो आपको हर कंडीशन में प्यार करेंगे। तो बच्चों उनके बारे में सोचिए और मन को थोड़ा सा शांत करने की कोशिश करिए, 100% आपका मन शांत हो जाएगा बच्चों। थोड़ी सी देर जाके अपनी मदर से बात कर लीजिए, मम्मी को बोलिए कि मम्मी आप मुझे कितना प्यार करती हो, मुझे आज एहसास हो रहा है। आपके मन को इतनी शांति मिलेगी कि ये जो पढ़ाई लिखाई ना, सारा प्रेशर भूल जाओगे आप बेटा। ट्राई करके देखिए, ठीक। अब आते हैं तीसरे तरीके पे। ओके बच्चों, तीसरा तरीका क्या है ये मैं बता रहा हूं आपको, बहुत ध्यान से सुनिएगा। अगर आप बहुत परेशान हैं कि आगे जाके क्या होगा, अगर मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ तो क्या होगा, मुझे iit नहीं मिल पाया, या मेरा neet में बहुत बेहतरीन वाली एमबीबीएस वाली ब्रांच नहीं मिल पाई, एम्स में नहीं हो पाया, मैं अच्छा डॉक्टर नहीं बन पाया, तो क्या होगा? तो बच्चों ध्यान से सुनिएगा, ऐसे लाखों करोड़ों स्टूडेंट्स हैं जो जो चाहते थे वो नहीं बन पाए, लेकिन अगर कुछ और बन गए उस डिपार्टमेंट में, उस स्ट्रीम में, उस ब्रांच में भी वो बहुत ऊंचाइयों पे गए हैं, बहुत सक्सेस हासिल की है, ठीक है ना। ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि जिस चीज़ के लिए आप पढ़ाई कर रहे हो उसमें अगर आप सक्सेसफुल नहीं हो पाते तो किसी दूसरे फील्ड में भी आप कुछ नहीं कर पाओगे। बेटा ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल है। एक एग्जाम्पल मैं आपको एक गर्ल स्टूडेंट का देता हूँ। बहुत सालों पहले कोटा में जब मैं पढ़ाया करता था तो वो गर्ल स्टूडेंट कोटा में पढ़ने आई थी। उनसे अच्छे से पढ़ाई नहीं हो पाई, तबीयत भी ख़राब रहती थी और बहुत दिक्कतें होती थी, तो कोटा से उनको वापस भी ले गए उनके पेरेंट्स। उनका ना iit हुआ, ना कोई अच्छी रैंक आई, कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन आज वो एक पायलट है। और पायलट होना for a girl student is a very big deal. तो बच्चों आप खुद ही देखो, ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो iit ना करने पे, अच्छा डॉक्टर ना बनने पे या सिलेक्शन ना होने पे भी और चीज़ों में लग गए और बहुत सफलता हासिल की है उसने। और बच्चों ये जो एग्ज़ाम अभी आने वाले हैं ये आपकी सक्सेस नहीं है, ये तो सक्सेस का स्टेप है। अभी तो ये एग्ज़ाम क्रैक करके आपको 4-5 साल पढ़ना पड़ेगा, उसके बाद एक अच्छी जॉब लेनी पड़ेगी, उस जॉब में बहुत अच्छा पैकेज आपको अर्न करना पड़ेगा, तब जाके आप एक बड़ी सी गाड़ी ले पाओगे, एक अच्छा सा घर बना पाओगे, अपने पेरेंट्स को बोल पाओगे कि देखो पापा मैं आज स्टेबल हूँ, मैं अब सक्सेसफुल हूँ। तो अभी तो सक्सेस आने में कई साल बाकी हैं बेटा, और ये तो एक स्टेप है सक्सेस का, तो अभी तो कई साल बाकी हैं। आप बीच में भी बहुत कुछ कर सकते हो, बहुत इंप्रूव कर सकते हो। तो अगर आपका सिलेक्शन नहीं भी होता है तो भी आप बहुत राइज कर सकते हो, इस बात पे यकीन करना, ठीक है ना। और परेशान नहीं होना है, मन को शांत रखना है। आपको बस करना क्या है, आपको बस मेहनत करते रहना है। एक एक पल, एक एक मिनट आपको अपनी अच्छे तरीके से यूज करनी है, गलतियां नहीं करनी, ठीक। सक्सेस एक दिन आपके कदमों में होगी, ठीक है बच्चों। तो मैं हमेशा आपके साथ हूं, कोई भी आपको दिक्कत होती है आप मुझे मैसेज करिए, मुझे किसी भी तरीके से कमेंट करिए, मैं उस चीज़ पे वीडियो बना के आपके सामने लाने की पूरी कोशिश करूंगा बच्चों, ठीक है बच्चों। तो इस चैनल को बच्चों सब्सक्राइब भी कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। आपकी सपोर्ट की मुझे भी बहुत ज़रूरत है बच्चों। तो बच्चों बेस्ट ऑफ लक, पढ़ते रहिए। Thank you.